BIG Boutique के फेसबुक पेज पर मैंने ये वाला पोस्ट डाला था जो प्रिंसेस कट ब्लाउज की फ्रंट पार्ट का था 36 साइज़ का था। उसमें बहुत सारे लोगों का कमेंट्स आया कि 32 का बताइए 34 का बताइए 40 का बताइए 42 का बताइए। तो अभी मैं 34 साइज़ का कंप्लीट कटिंग ही बता देता हूँ। उसके साथ साथ मैं इसको ड्राफ्टिंग करूँगा, इसका इमेज भी मैं खींच कर डाल दूँगा उस पर, ठीक है। तो इसमें मैं बैक की पार्ट कटिंग करूँगा और फ्रंट की पार्ट भी कटिंग करूँगा। इस ब्लाउज की जो मेज़रमेंट है वो पूरा ये मेज़रमेंट है, इसी मेज़रमेंट के आधार पर हम कट करने वाले हैं। मैं दोनों साइड से जगह छोड़ दे रहा हूँ और इस साइड भी इतना जगह छोड़ देता हूँ। ये एक्स्ट्रा मैंने छोड़ रहा हूँ, इसका कोई महत्व नहीं है। तो इसमें हमें ब्लाउज की लंबाई जो है रेडी तेरह इंच रखना है, चौदह इंच पे हम यहाँ मार्क करेंगे। उसके बाद यहाँ पे शोल्डर लेना है। शोल्डर इसमें 11 इंच है, उसका आधा जो है वो हम ले लेंगे। बैक गला की जो डेप्थ है वो ले लेंगे हम, जितना हमारा डेप्थ है उतना सेम लेंगे। बैक गले की जो चौड़ाई है 2.25 वो ले लेंगे और उसके आधार पर यहाँ 2.5 इंच यहाँ ले लेंगे, यानी यहाँ से 2.5 इधर बढ़ा देंगे। वो मैं ड्राफ्टिंग में सब लिखकर समझा दूँगा। आर्म होल के लिए जितना भी आपका चेस्ट होगा उसका छठा भाग लेना है। जैसे कि इसमें 34 इंच है तो हम इसको भाग कर देंगे छह से, ठीक है, दिख रहा है आपको। तो इसमें जो आ रहा है 5.66, 5.66 है, 5.75 हम ले लेंगे इसमें। जो मेजरमेंट हमने यहाँ दिया है वही मेजरमेंट हम यहाँ भी दे देंगे फिलहाल के लिए। और फिर यहाँ पे आपको उसके बाद इस लाइन पे हमारा अपर चेस्ट का मेजरमेंट होगा। अपर चेस्ट इसमें 32 है, ठीक है, तो अपर चेस्ट का मेजरमेंट यहाँ पे होगा। और फिर यहाँ पे हम 1.5 इंच एक्स्ट्रा ले रहे हैं। अब एक चीज देखना है, ऐसे करने से पहले, निशान लगाने से पहले आपको ऐसे माप कर देख लेना है। इसमें हमारा जो है 15 इंच आर्म होल है, तो आधा उसका आ रहा है या नहीं आ रहा है, ठीक है, तो आराम से आ रहा है, 7.5 आ रहा है, तो ये आसानी से 15 इंच हमारा आर्म होल बन जाएगा। तो ऐसे रखकर गोलाई दे देंगे। ये हमारा मेन है और ये हमारा फिटिंग का है। अब अगर आपका आर्म होल यहाँ पे इस निशान से नहीं आ रहा है परफेक्ट, तो भी आपको घबराने की कोई बात नहीं है। आप यहाँ पे अगर बढ़ाना है आर्म होल तो इस निशान को और नीचे कर दीजिए और फिर यहाँ से एक गोलाई ले लीजिए। अगर आपको थोड़ा सा कम करना है तो ये वाले निशान को आप थोड़ा सा ऊपर कर दीजिए और वहां से गोलाई ले लीजिए, तो आपका ये परफेक्ट आ जाएगा, ठीक है। अब जो मेजरमेंट हमने यहाँ पे लिया है उससे 0.25 बढ़ाकर यहाँ पे ले लेंगे, यहाँ पे।
अब जो ये बचेगा वो हमारा डॉट हो जाएगा। जो हमारा कमर का मेजरमेंट है चौथे भाग में सेवन इंच है, ठीक है। इसमें जो है हमारा कमर ज्यादा पतला है तो इसके लिए यहाँ की डॉट जो है वो ज्यादा लगेगा। डॉट कितना आ रहा है इसमें हमारा डेढ़ इंच आ रहा है, ठीक है। तब यहाँ से इसको छोड़ देना है, यहाँ से इसको ऐसे लेना है, यहाँ पे आना है और यहाँ पे ये निशान लगा देना है बीच में। अब दोनों साइड ऐसे रखना है, डेढ़ इंच हमें करना है, तो ऐसे करके ऐसे, और एक यहाँ पे निशान, एक यहाँ पे निशान हो जाएगा और एक यहाँ पे निशान हो जाएगा, ठीक है। पौना पौना इंच ले लेता हूँ दोनों साइड। अब इस निशान को हम सीधा कर देंगे ऐसे। कहाँ तक करना है हमें इसे, यहाँ से चार इंच तक, और इस निशान को थोड़ा सा सीधा लेना है और फिर यहाँ से इसको ऐसे मिला देना है, ठीक है। और थोड़ा सा यहाँ पे भी बाहर करना है, ओके, कुछ इस तरीके से। परफेक्ट है। अब हमारा कमर जब मेजरमेंट करेंगे तो ए और ए दोनों सात इंच ही होगा। यहाँ पे देख लीजिए साढ़े तीन इंच और यहाँ पे साढ़े तीन इंच, सात इंच हो गया, सात चौक अट्ठाईस चौथे भाग हो गया। यहाँ पे आपको क्या करना है, point two five, seven five यहाँ पे ऊपर करना है और इसको जो है यहाँ पे ले आना है ऐसे। अब जो हमारा ये बच रहा है ये मार्जिन है, ये हमारा किसी काम का नहीं है। देखिए बैक पार्ट का कंप्लीट स्केच तैयार हो चुका है और हर जगह पे मैंने फुल मेजरमेंट लिख दिया है और इसकी मदद से आप भी आसानी से कट कर सकते हैं। आप भी इसको एक बार देख लीजिए अच्छे से, क्योंकि मैं इसको अब कट करने वाला हूं और इसी के साथ मैं फ्रंट की पार्ट कटिंग करूंगा। इसमें पूरा फार्मूला तैयार कर दिया गया, पूरा फार्मूला लिख दिया गया है। देखिए इसका कटिंग कंप्लीट हो चुका है। इसी से हम फ्रंट की पार्ट कट करने वाले हैं। फ्रंट की पार्ट कट करने के लिए इसको हम ऐसे घुमा लेंगे और फ्रंट की पार्ट कट करने के लिए यहाँ पे मैं एक एक्स्ट्रा निशान दे रहा हूं और इस साइड से भी एक्स्ट्रा दे रहा हूं। उसके बाद इसको रखेंगे और जितना ये है उससे आधा इंच एक सूत प्लस कर देना है ऐसे। यहाँ से हम इसको मापेंगे, जितना आ रहा है उतना ही हम इधर पे ले लेंगे।
अब शोल्डर में थोड़ा सा चेंज है, क्योंकि जो बैक का गला है वो मैंने 2.25 लिया है और फ्रंट की गला 2.75 लिया है, तो उसलिए आपको यहाँ पे आधा इंच प्लस कर देना है शोल्डर यहाँ पे, और आधा इंच शोल्डर का स्लोप भी देना है आपको। उसके बाद इस साइड से आपको एक इंच प्लस करना है ऐसे। ये एक इंच जो प्लस किया है मैंने वो क्यों किया है, जब प्रिंसेस कट होगा और उसमें जो ज्वाइंट करते हैं कटोरी और योक का पल्ला, उसमें आपको टोटल आधा इंच इधर का और आधा इंच इधर का एक इंच मार्जिन चला जाता है। इसलिए मैंने क्या किया, पहले ही यहाँ पे बढ़ा दिया एक इंच। अब यहाँ पे आपको इस जगह पे जितना ज्यादा पफ का उभार चाहिए उसके हिसाब से इसमें डॉट देना है। इसमें मैं क्या करूंगा, दो इंच का डॉट दूंगा कंप्लीट। टोटल जो डॉट है वो दो इंच का दूंगा, क्योंकि साइज जो है वो चौंतीस का साइज है, ठीक है। तो दो इंच डॉट के हिसाब से यहाँ पे जो मैंने ए डॉट लिया है वो डेढ़ इंच डॉट लिया है, ठीक है। तो डेढ़ इंच में हमारा यहाँ भी मार्जिन जो जाएगा प्रिंसेस कट में वो एक इंच ही जाएगा, तो आधा इंच इसमें से बच रहा है और यहाँ पे हम डेढ़ इंच और ले लेंगे तो दो इंच हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या करना है आपको, सिर्फ डेढ़ इंच प्लस करना है ऐसे, देखिए, ठीक है। और ए निशान को ऐसे मिला देना है आपको। उसके बाद शोल्डर स्लोप मैंने इसमें आधा इंच दिया है, तो पहले इसको हम हटाएंगे और यहाँ पे नेक की जो है चौड़ाई 2.75 उसको हम ले लेंगे ऐसे। उसके बाद इसको हम शोल्डर स्लोप दे देंगे। अब इस आर्म होल को जो है हम यहीं से लेंगे और प्लस आधा इंच ऊपर की साइड रखेंगे, आधा इंच ऊपर की साइड रखेंगे। तो इसको मैं यहाँ पे ऐसे मिला देता हूं, ठीक है, आधा इंच। अब क्या करना है, इसको ऐसे ही लेना है, देखिए ऐसे, देखिए। अब यहाँ पे इसको हम मिला देंगे ऐसे। अब ये वाला जो मार्जिन है डेढ़ इंच वो हम ले लेंगे यहाँ पे ऐसे।
नेक ड्रॉप इसमें सेवन इंच मैंने लिया है और जितना यहाँ पे है सेम उतना ही हम यहाँ पे इसमें लेंगे। यहाँ पे आधा इंच का हम गैप छोड़ेंगे आई और हुक पट्टी के लिए। अब यहाँ से हमें बस्ट पॉइंट लेना है टेन इंच पे, जो मेजरमेंट में लिखा हुआ है। अब यहाँ पे आपको ले लेना है फोर इंच, ये रहा फोर इंच। ये निशान मैं यहाँ से दे देता हूँ। अब नीचे के साइड में जितना हमने यहाँ लिया है पॉइंट टू फाइव कम कर देना है। यहाँ पे ले लीजिए आप फोर इंच, इसको और इसको ऐसे मिला दीजिए। उसके बाद ए स्केल से यहाँ पे मिलाइए, यहाँ पे टू इंच, यहाँ पे ऐसे, फिर यहाँ पे ऐसे, यहाँ मिला दीजिए, ठीक है। और यहाँ पे ऐसे मिला दीजिए। एक निशान हम यहाँ पे देंगे। अब ये देखिए बैक का पार्ट जो है उसको आपको यहाँ पे रखना है ऐसे, ठीक है, ऐसे ऐसे, यहाँ पे, यहाँ पे आएगा, ये हमारा एक्स्ट्रा होता है।
और फिर ये यहाँ आएगा। देखिए इस तरीके से ये हमारा कंप्लीट कटिंग हुआ। ये जो है ऐसे कटेगा और ये ऐसे कटेगा। तो देखिए इस तरीके से हमारा जो है फ्रंट की पार्ट भी कंप्लीट, इसका डायग्राम तैयार हो चुका है। पूरा मेथड, पूरा फार्मूला हर जगह पे मैंने लिख दिया है कंप्लीट। आप इस फोटो को देखकर भी आसानी से बना सकते हैं। अब इसकी हम कटिंग करने वाले हैं, उसके बाद हमारा बैक और फ्रंट दोनों रेडी हो जाएगा। आप लोग भी अच्छे से समझ लीजिए या तो पॉज करके वीडियो देख लीजिए। मैं इसको कट कर देता हूं। तो इस तरीके से 34 साइज की प्रिंसेस कट ब्लाउज की कंप्लीट बैक और फ्रंट दोनों कटिंग हो चुका है। अगर यह वीडियो आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।